हेलो my dear students, चलिए आज हम लोग मेटलर्जी में लेक्चर थर्टीन कंटिन्यू करने जा रहे हैं। और इसमें पिछले क्लास में हम आपको बताए थे कार्बन रिडक्शन मेथड या कार्बन मोनोऑक्साइड रिडक्शन मेथड से धातु के ऑक्साइड का धातु में अपचयन रिडक्शन। आज हम लोग दूसरा देख रहे हैं रिडक्शन बाय एल्युमिनियम या मैग्नीशियम, ठीक है ना। इसमें क्या किया जाता है, एक कंटेनर लिया जाता है, ठीक है ना, और इसमें मिक्सचर लिया जाता है, थर्माइट मिक्सचर। थर्माइट मिक्सचर क्या होता है, F E two O three और एल्युमिनियम का मिक्सचर होता है, थ्री इस टू वन के अनुपात में, क्लियर ना, थ्री अनुपात एक में, स्पष्ट ना। और इसमें हम लोग जलाते हैं बर्निंग मैग्नीशियम रिबन, ये मैग्नीशियम रिबन है चम्मच जैसा, ठीक है ना। इसको क्या किया जाए, बर्निंग, बर्न हो रहा है, ठीक है ना, जल रहा है इसे। और इस पर बी ए ओ टू और के सी एल ओ थ्री को डाला जा रहा है। और इसमें जो वायर है एल्युमिनियम का है, ऑक्सीजन के प्रेजेंस में ये प्रक्रिया होएगी, ठीक है ना। और बेसिकली रिडक्शन एल्युमिनियम के लिए जो यूज होता है एल्युमिनियम रिडक्शन, ये क्रोमियम, मैग्नीज, बोरॉन भी हो सकता है, टिटानियम मतलब धातु के ऑक्साइड और धातु के भी ऑक्साइड हो सकते हैं, बोरॉन, टिटानियम, सिलिकॉन, क्लियर ना। चलिए, और यहाँ पर रोट रोलर लिया गया, मतलब ये रोटेट करने वाला सिस्टम है, स्पष्ट ना। क्या होता है कि इसमें जो एल्युमिनियम वायर ऑफ एल्युमिनियम का टुकड़ा है, ठीक है ना, एल्युमिनियम और ऑक्सीजन के प्रेजेंस में ये जलता है तो एल टू ओ थ्री बनता है, ठीक है। और यहाँ पर बहुत लार्ज अमाउंट में हीट रिलीज होता है, लगभग सोलह सौ से सत्रह डिग्री, सत्रह सौ डिग्री सेल्सियस, सोलह सौ पचहत्तर के आसपास, स्पष्ट ना। तो F E two O three और एल्युमिनियम हीट होके एल्युमिना एल टू ओ थ्री बनाता है और एफ ई, और इसके साथ Q that means delta H लिख सकते हैं इसको, या क्यू लिख सकते हैं। लार्ज अमाउंट ऑफ हीट है, लगभग ये कितना रिलीज होएगा, माइनस बत्तीस सौ तीस किलो जूल, स्पष्ट ना। यहाँ पर एक बात लिखाया गया कि यदि रिड्यूसिंग एजेंट में एल्युमिनियम प्रयुक्त किया जाए तो उसे थर्माइट प्रोसेस कहा जाता है या एल्युमिनियम थर्माइट प्रोसेस के नाम से जान सकते हैं, ठीक है ना। इस रिडक्शन में ना बेसिकली रिएक्शन जो है इन्वॉल्व हो रहे हैं ना, वो इम्पोर्टेंट है, ठीक है ना। बेसिकली ऑब्जेक्टिव के लिए बिहार बोर्ड में सब्जेक्टिव नहीं पूछेगा, क्लियर। आईआईटी मेडिकल के लिए है, स्पष्ट ना। थर्माइट प्रोसेस इसको कहते हैं, अभी बताया गया है। जैसे मान लीजिए एक एग्जांपल यहाँ C R two O three और एल्युमिनियम के साथ, यहाँ पर एल्युमिनियम किस तरह बिहेव कर रहा है, रिड्यूसिंग एजेंट की तरह। यहाँ पर एल्युमिनियम मुक्त अवस्था में कर ऑक्सीडेशन स्टेट जीरो होगा, ठीक है ना, इसको रिड्यूस कर देगा। तो यहाँ पर प्लस थ्री में था ऑक्सीडेशन स्टेट क्रोमियम, और यहाँ पर अकेले हो गया फ्री स्टेट में तो ज़ीरो। तो देखिए भाई मेरे तीन से क्या हुआ है, जीरो, ऑक्सीडेशन स्टेट घट गया ना, तो इसको हम लोग रिडक्शन कहेंगे। क्या कहेंगे, रिडक्शन, स्पष्ट ना। और एल्युमिनियम का ऑक्सीडेशन हुआ है, स्पष्ट ना, तो ये रिड्यूसिंग एजेंट की तरह व्यवहार कर रहा है। ऐसे ही इसके जगह पर एम एन टू थ्री ले सकते हैं, M N two three aluminium heat करके एल टू थ्री अब मैग्नीज, हाँ M N three O four भी हो सकता है। यहाँ पर बी टू ओ थ्री है, बोरॉन के का निष्कर्षण के दौरान किया जाता है। यहाँ पर मैग्नीज के निष्कर्षण के दौरान, यहाँ पर क्रोमियम के निष्कर्षण के दौरान। टिटानियम भी ले सकते हैं, टिटानियम। यहाँ पर सिलिकॉन भी लिया जा सकता है, एस आई होगा, यहाँ मिस्टेक से एफ ई लिख दिए हैं, स्पष्ट ना। तो इस इसमें सब में रिड्यूसिंग एजेंट के रूप में एल्युमिनियम है। क्या है बाबू मेरे, देखते हैं एल्युमिनियम है ना, इसलिए इसको थर्माइट प्रोसेस अच्छा है एल्युमिनियम थर्माइट प्रोसेस के नाम से जान सकते हैं, स्पष्ट ना। चलिए नेक्स्ट है एक प्रोसेस, क्रोल प्रोसेस, ठीक है ना। क्रोल प्रोसेस या इसी को बोल सकते हैं reduction of titanium using magnesium, माने मैग्नीशियम यूज करके टिटानियम को क्या करेंगे, रिड्यूस करेंगे। जैसे T I C L four है, यहाँ पर ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस फोर में है और यहाँ पर क्या हो गया जीरो, तो माने टिटानियम का रिडक्शन हुआ है ना, किसके द्वारा, तो मैग्नीशियम के द्वारा, इसलिए इसको हम लोग इसको क्रोल प्रोसेस के नाम से जानते हैं। इसमें जो हीट इन्वॉल्व होता है एक हज़ार से ग्यारह सौ पचास डिग्री सेल्सियस के आसपास, स्पष्ट ना। यहाँ पर सोडियम यूज करेंगे तो I am I process कहा जाता है, स्पष्ट ना, टिटानियम ही मिला है। रिड्यूसिंग फॉर्म के रूप में मैग्नीशियम और सोडियम है, ठीक है ना। यहाँ पर चलिए ऑटो रिडक्शन, ये तो बहुत महत्वपूर्ण है मेरे भाई, कार्बन रिडक्शन ऑटो रिडक्शन बहुत महत्वपूर्ण है। एल्युमिनियम थर्माइट भी इम्पोर्टेंट है ही आई I T के व्यू से, स्पष्ट ना। और ऑटो रिडक्शन और कार्बन रिडक्शन वाला और कार्बन मोनोऑक्साइड रिडक्शन वाला बोर्ड के लिए इम्पोर्टेंट है। तो यहाँ पर स्वतः अपचयन विधि में क्या है ना, जैसे पी बी एस सल्फाइड अयस्क है, ऑक्सीजन के प्रेजेंस में इसको गर्म किया जा रहा है क्या, तो पी बी ओ, ठीक है ना, पी बी ओ मिल रहा है और एस ओ टू मुक्त हो गया है, स्पष्ट ना। तो यहाँ पर ऑक्सीजन के प्रेजेंस में ये प्रक्रिया हो रही है, तो ये करके रोस्टिंग कहते हैं, जारण या भर्जन ना। अब यही पी बी ओ, मान लीजिए P B O P B S का अयस्क लिए थे जिसमें से पचास परसेंट पी बी ओ में बदल गया, अब पचास परसेंट पी बी ओ में बदल जाता है, ओकरा से ऑक्सीजन का सप्लीमेशन बंद कर देंगे तो ये खुद रिड्यूसिंग एजेंट की तरह व्यवहार करता है, ठीक है ना। पी बी एस एक प्रति रिड्यूसिंग एजेंट की तरह व्यवहार करेगा। देखो पी बी मिल गया और यहाँ से एस ओ टू गैस निकल गया। तो यहाँ पर ऑक्सीजन प्रेजेंट है नहीं है, तो इसको कैल्सिनेशन निस्तापन, ठीक है ना। तो इसमें दो स्टेप इन्वॉल्व हो रहे हैं, पहला स्टेप में रोस्टिंग और दूसरा में कैल्सिनेशन। यहाँ पर लिखा गया स्वतः अपचयन में पहला स्टेप में रोस्टिंग होता है क्योंकि ऑक्सीजन की प्रेजेंस होती है, जबकि दूसरा स्टेप में कैल्सिनेशन संपन्न होता है, स्पष्ट ना। अदर एग्जाम्पल ले सकते हैं, एच जी एस है, ऑक्सीजन की प्रेजेंस में H G S O two, तो पचासी परसेंट ये बदला है जी ओ में, और फिर एच जी एस पचास परसेंट ये बदला है तो ये फिर क्या हो जाएगा, रिड्यूस हो जाएगा इसमें, स्पष्ट ना। वैसे ही यहाँ पर डायरेक्ट ये भी रिड्यूस हो सकते हैं गर्म करने के बावजूद, स्पष्ट ना। चलिए यहाँ पर ए जी टू ओ का भी एग्जाम्पल ले सकते हैं, ये डायरेक्ट रिड्यूस हो जाएंगे। यहाँ पर देखिए सी एस कॉपर सल्फाइड है, है ना भाई मेरे, कॉपर सल्फाइड है, और यहाँ पर क्या है मेरे भाई, ऑक्सीजन के प्रेजेंस में इसको हीट कर रहे हैं तो सी you to S और एस ओ टू, तो इसका पचास, इस अयस्क जो है इसका पचास परसेंट में बदल गया। अब जो पचास परसेंट है अब ये रिड्यूसिंग एजेंट की तरह व्यवहार करके इसको कॉपर में रिड्यूस कर देगा एस ओ टू गैस। तो चलिए इसके आगे हम लोग अगले क्लास में देखेंगे, ध्यान से देख लीजिएगा, कॉपी में साफ साफ लिखिएगा, ठीक है ना। और हाँ, जो और का लिस्टिंग कराया गया था उसको बार बार करके लिख लिख के याद कर ही लीजिएगा बाबू मेरे, क्योंकि उसमें आपको पता है कि यह चैप्टर आसान करना है मेटलर्जी चैप्टर को आपको, तो भाई मेरे वह लिस्ट का जो और का लिस्ट है उसको एकदम बार बार लिख के याद करना ही होगा, इस चैप्टर को आसान करना है तो, ठीक है ना। इसका आगे अगले क्लास में हम कंटिन्यू करेंगे। Thank you very much.